तो अभी हमने दो चीज़ें कवर करी फ्लो में और उसके साथ कुछ छोटे मोटे कॉन्सेप्ट्स, जैसे कि हमारे पास है गेट रिकॉर्ड्स, हमने देखा हमने देखा कि हमारे पास क्रिएट रिकॉर्ड्स है रिकॉर्ड क्रिएट करने के लिए, और दो चीज़ें और है हमारे पास जिसमें एक डिलीट रिकॉर्ड है और एक अपडेट रिकॉर्ड है।
हम्म,
डिलीट रिकॉर्ड पे हम्म, हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, बट हम अपडेट रिकॉर्ड पे फोकस करने वाले हैं क्योंकि अपडेट रिकॉर्ड मोस्टली यूज़ होगा। डिलीट रिकॉर्ड तो बहुत इजी है, उसको हम बाद में भी कवर कर सकते हैं कि कैसे क्या किस लिए।
जी।
अब बात करते हैं हम अपडेट रिकॉर्ड की, जैसे इसका नाम ही वही है, ये यूज होता है रिकॉर्ड अपडेट करने के लिए, ठीक है।
हम्म,
और इसमें अगेन वही ऑप्शन आते हैं, दो दो ऑप्शन हैं। जैसे कि हमारे पास जैसे कि हमारे पास आ, कोई भी रिकॉर्ड है तो हम सेपरेट रिकॉर्ड्स को अपडेट कर सकते हैं, और अगर हमारे पास कोई कई सारे रिकॉर्ड्स हैं तो हम उनको भी अपडेट कर सकते हैं सेम एक्शन का यूज करके।
जी।
अब अपडेट रिकॉर्ड में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो ये होती है कि अब अपडेट रिकॉर्ड में हम उसी रिकॉर्ड को अपडेट करेंगे जो सिस्टम में एग्जिस्ट करता होगा,
हम्म। जी।
क्योंकि हम नए रिकॉर्ड को अपडेट नहीं कर सकते, नए रिकॉर्ड को हम क्रिएट करते हैं।
हाँ जी।
तो जब हम नए रिकॉर्ड को अपडेट करते हैं वो सिस्टम में ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, तो इसका ये मतलब है कि हमें अपडेट करते समय एक रिकॉर्ड आईडी की जरूरत होती है कि हम कौन सा रिकॉर्ड अपडेट कर रहे हैं और कौन सा रिकॉर्ड क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है।
जी। हम्म।
तो अपडेट करते समय वो रिकॉर्ड आईडी जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट यूनिक आइडेंटिफायर होता है। हर एक रिकॉर्ड की रिकॉर्ड आईडी होती है, वो हमने पहले भी डिस्कस किया है, जो कि यूनिक होती है, और वही यूनिक आइडेंटिफायर हमें हेल्प करती है अपडेट करने में रिकॉर्ड को। तो अगर हम सिनारियो की बात करें तो सिनारियो ये है, बहुत ही सिंपल। जिस भी कंपनी में काम कर रहे हो उस कंपनी में सेल्स रेप्स जो कि सेल्स का काम करते हैं, उन्होंने नोटिस किया है कि बहुत सारे ऐसे अकाउंट्स हैं जो कि बिना एड्रेस के अवेलेबल हैं।
हम्म।
उनमें एड्रेस नहीं है, उनमें या तो बिलिंग एड्रेस नहीं है या तो उनमें शिपिंग एड्रेस नहीं है।
हम्म।
तो अब जो है क्या कहते हैं, हमसे ये बोला गया है कि can you create a solution जो कि अकाउंट में हो और उसमें सिर्फ उतना ही हो जिससे कि हम अकाउंट अपडेट कर अकाउंट की एड्रेस अपडेट करें, दैट्स इट, और हमें कुछ नहीं करना, हमें सिर्फ और सिर्फ अकाउंट का एड्रेस अपडेट करना। ये हमसे बोला गया है कि आप एक सोल्यूशन बनाओ जिससे हम आप हम जिससे हम अकाउंट का एड्रेस अपडेट कर सकें, और वो सोल्यूशन अकाउंट के डिटेल पेज में होना चाहिए।
हम्म। जी।
कि हमने अम, क्या बोलते हैं, हाँ, हम अकाउंट के डिटेल पेज पे गए, हमने देखा, उसमें दिखा कि एड्रेस अपडेटेड है या नहीं, और अगर नहीं है तो हम अपडेट कर देंगे एड्रेस को।
हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़ है कि एड्रेस हमेशा उसमें एडिटेबल फॉर्म में दिखना चाहिए, उस यूज़र को, जो भी यूज़र है उसको हमेशा एडिटेबल फॉर्म में दिखना चाहिए कि ये एड्रेस है उसका, और उसमें इनपुट फॉर्म में दिखना चाहिए वो, कि अगर आपको चेंज करना हो तो आप इस इनपुट में कुछ चेंज करो और अपडेट अपडेट एड्रेस पे बटन पे क्लिक करो और आपका एड्रेस अपडेट हो जाना चाहिए।
हम्म,
प्रोसेस वही है, एरर आई तो आपको एरर शो कराना है, सक्सेस आया तो आपको सक्सेस शो कराना है।
जी।
ये दोनों चीजें आपको इसमें ध्यान में रखनी है।
हम्म।
तो अगर हम बात करें इसकी सिंपल सी कि कौन सा फ्लो यूज होगा, कई सारे flows के उसमें तो सबसे पहले तो हम अभी सिर्फ स्क्रीन फ्लो ही पढ़ रहे हैं तो स्क्रीन फ्लो ही यूज होगा।
हम्म।
दूसरी चीज कि इसमें हमारा अगर हम फ्लो डिजाइन करें, जो कि हम हमेशा करते हैं, अगर हम यहाँ पे फ्लो डिजाइन करें अपडेट रिकॉर्ड के लिए, तो बहुत ही सिंपल फ्लो होना चाहिए। सबसे पहले तो जो जो भी हमारा यूजर है, एक्टर, एक्टर हमारा अकाउंट के डिटेल पेज पे जाएंगे, यहाँ पे है अकाउंट का डिटेल पेज, ठीक है, और अकाउंट के डिटेल पेज पे ही वो कंपोनेंट होगा हमारा, जो कि होगा हमारा केस होगा, लेट्स से कि अपडेट एड्रेस फ्लो, ठीक है।
हम्म। जी।
अब इस फ्लो के अंदर हमारे इनपुट्स होंगे कई सारे,
हम्म।
जो भी हमारा हम्म, इसके अंदर इनपुट कह देते हैं कि display the address information in the input format, ठीक है।
जी।
अब इसका ये मतलब है, अब हमें यहाँ पे आउटपुट नहीं दिखाना है, यहाँ पे हमें आउटपुट दिखाना है बट एक इनपुट की तरह दिखाना है,
जी।
ठीक है, कि एड्रेस क्या, इसमें सिटी में क्या है, स्टेट में क्या है, पोस्टल कोड में क्या है, कंट्री में क्या है, वो यहाँ पे दिखाना है।
हम्म।
अब अगर उसने नेक्स्ट पे क्लिक किया, ठीक है, कि उसने क्या किया है, नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया कि यूजर ने चेंज किया, ठीक है, user changed the address, address change किया या नहीं भी चेंज किया, and clicks on update address button, जो भी है, अगर उसने ऐसा किया। अब इस केस में हमें क्या करना है, दो चीजें हैं जो हम हमेशा से करते आते हैं, जब भी वो अपडेट वगैरह करता है या कुछ भी करता है तो हमारा जो भी है डेटाबेस उसमें अपडेट करेगा रिकॉर्ड को,
हम्म,
करेगा जो भी रिकॉर्ड होगा हमारा। सही जा रहे हैं?
हाँ जी।
अब यहाँ पे वो चेक करेगा रिकॉर्ड सक्सेसफुल, रिकॉर्ड अपडेटेड, अगर यस है तो सक्सेस मैसेज,
हम्म।
और अगर नो है तो एरर मैसेज,
हम्म।
और दोनों के केस में उसको स्टॉप हो जाना है, स्टॉप।
हम्म,
ठीक है, ये है बेसिकली एक सिंपल सा फ्लो है, इसमें कोई मतलब इतनी ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है कि हमने क्या कर दिया कैसे कर दिया, बस हमें एक समझने की ज़रूरत है कि चीज़ें काम कैसे कर रही हैं फ्लो में, और उसको एक प्रॉपर तरीके में हमें ऐड करना।
जी।
अगर हम ये चीज़ समझ गए तो ये हमें अभी नहीं, हमें क्लास डेवलपमेंट पढ़ोगे तो वहाँ पे भी ऐसा ही फ्लो बना के तुम अपना काम कर सकते हो कि चीज़ें कैसे हो रही हैं, कहाँ पे क्या करना है, कैसे करना है।
जी।
गेट रिकॉर्ड में हमेशा यहाँ पे फॉल्ट मैसेज आता है, सॉरी इसमें अपडेट रिकॉर्ड में हमेशा फॉल्ट मैसेज ही आता है। सिर्फ गेट रिकॉर्ड में एक ऐसा चीज होता है जहाँ पे हमें कंडीशन लगानी पड़ती है कि रिकॉर्ड मिला या नहीं मिला।
हम्म। हम्म,
ठीक है, ये क्लियर है, इतना फ्लो पूरा क्लियर है, क्या है कैसा है?
हाँ जी।
ठीक है। हम्म, तो हमें वही सेम चीज फ्लो क्रिएट करना है। हमें फ्लो का टाइप हमें पता है, स्क्रीन फ्लो है, तो हमें ज़्यादा उसमें सोचने की जरूरत नहीं है। सेटअप में जाके flows सर्च करेंगे। ठीक है, फ्लो सर्च करने के बाद यहाँ पे हम न्यू फ्लो क्रिएट करेंगे, जो कि हमारा काम है।
जी।
ठीक है,
हम्म,
अब यहाँ पे हम न्यू फ्लो क्रिएट कर रहे हैं। स्क्रीन फ्लो होगा हमारा, क्रिएट किया, और सबसे पहला काम क्या होगा? सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा फ्लो कहाँ पे यूज होगा।
हम्म,
सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा हमेशा होना चाहिए कि फ्लो यूज कहाँ पे होगा। ठीक है, और वो हमें पता चलेगा यहाँ पे, अगर हमने यहाँ पे नहीं लिखा है तो फिर हमें पता नहीं चलेगा।
जी।
तो हमें बहुत ही सोच समझ के करना जो है ये चीजें करनी है कि हमारा फ्लो यूज कहाँ पे होगा, ये चीज हमें लिखना जरूरी है। ठीक है, अगर हम ये चीज नहीं लिखते कि फ्लो कहाँ यूज होगा फिर तो हमारे डायग्राम बनाने का कोई मतलब नहीं है।
हाँ जी। जी।
ठीक है, तो ये चीज हमें ध्यान में देनी है कि फ्लो कहाँ यूज होगा।
हम्म,
फ्लो हमारा अकाउंट डिटेल पेज पे यूज हो रहा है। फिर हमें स्क्रीन शो करानी है। ठीक है, स्क्रीन शो करानी है जो कि होगी अपडेट एड्रेस फ्लो होगा, और वो डिस्प्ले करेगा एड्रेस को इनपुट फॉर्मेट में।
हम्म,
यही डिस्कस किया था ना हमने।
जी।
तो अगर वो एड्रेस को इनपुट फॉर्मेट में डिस्प्ले करेगा तो उसके लिए पहले हमें एड्रेस चाहिए, तभी हम डिस्प्ले करा पाएंगे। नहीं चाहिए?
जी भैया।
कहाँ ध्यान था?
भैया आपने बोला था कि मतलब पहले ये पता होना चाहिए कि हमको मतलब कहाँ पे फ्लो बनाना है।
उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद कहाँ थे? फिर गए?
नहीं नहीं, गायब नहीं भैया।
तो कहाँ थे उससे पहले, उस जब भी मैं बोल रहा था कहाँ थे? हाँ ना, कुछ बोलोगे?
भैया कोई आ गया था एक मिनट के लिए।
अच्छा, तुम्हें flow कहाँ यूज करना है?
अपडेट में।
कहाँ, मेरे सर में अपडेट में?
नहीं, एड्रेस अपडेट करना है अकाउंट में।
किसका, अपना खुद का?
जिस नहीं, जिसमें जिस अकाउंट में एड्रेस नहीं होगा वो अपडेट करना है हमको।
अच्छा, और जिस अकाउंट में एड्रेस होगा उस अकाउंट में नहीं करना?
नहीं, उसमें
flow कहाँ ऐड करोगे पहले बताओ, सिंपल सा क्वेश्चन है। flow जो तुम बनाओगे वो कहाँ पे होगा?
अकाउंट अकाउंट डिटेल पेज।
उस flow में क्या इंफॉर्मेशन होगी, क्या दिखाओगे या क्या इनपुट लोगे यूजर से?
उसमें एड्रेस दिखाएँगे भैया, अकाउंट का।
किस तरह, मतलब किस फॉर्मेट में एड्रेस दिखाओगे, आउटपुट में इनपुट में? ये यूजर का एड्रेस होगा वो किस फॉर्मेट में होगा, आउटपुट में होगा इनपुट में होगा?
वो तो इनपुट में होगा भैया।
इनपुट फॉर्मेट में होगा। तो तुमको एड्रेस कहाँ से मिलेगा?
जी।
अकाउंट के डिटेल बेस में तुमने flow यूज किया, तुमको एड्रेस इनपुट फॉर्म में दिखाना है, वो एड्रेस जो दिखाना है वो कहाँ से मिलेगा?
हाँ जी।
मान लो अगर किसी अकाउंट में एड्रेस हुआ तो दिखाना है, नहीं हुआ तो नहीं दिखाना है, तो वो लेकिन मिलेगा कहाँ से?
हम्म। भैया वो तो अकाउंट से ही मिलेगा ना, डिटेल पेज से।
डिटेल पे से एड्रेस मिल जाएगा हमको। flow में अगर तुम्हें कोई चीज़ चाहिए तो कैसे लेते हो वो चीज़?
हाँ, वो गेट करनी पड़ती है भैया।
गेट करनी पड़ती है।
हाँ जी।
तो यहाँ पे तुम्हारा रिक्वायरमेंट, वहाँ पे सिनारियो जो है उस उस केस में क्या करना पड़ेगा तुम्हें?
भैया गेट करना पड़ेगा उसमें।
गेट करना पड़ेगा।
हाँ जी।
गेट रिकॉर्ड करोगे नहीं करोगे?
हाँ जी, गेट रिकॉर्ड्स।
गेट रिकॉर्ड्स करोगे ना?
हम्म।
उसके बाद फिर क्या करोगे?
फिर भैया अगर उसमें कोई चेंजेस करने हैं तो चेंजेस करके अपडेट कर देंगे उसको।
उसके बाद अगर चेंजेस करके हैं तो चेंज करके अपडेट कर देंगे।
जी।
ठीक है, इस flow जो जो flow दिख रहा है तुमको, इसको लगता है इसमें कुछ चेंज करने की जरूरत है या बस ऐसा ही सही है ये?
भैया रिकॉर्ड गेट करना है इसमें।
कहाँ पे?
अकाउंट डिटेल के बाद account detail page.
Account detail page के बाद क्या करना है?
Address get करना।
एड्रेस गेट करना है। एड्रेस कैसे करोगे गेट?
भैया उसमें गेट का ऑप्शन आता है ना, गेट रिकॉर्ड्स।
तो उससे एड्रेस गेट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा? गेट अकाउंट एड्रेस, उसके बाद गेट अकाउंट एड्रेस के बाद
एरर और सक्सेस।
अगर एरर आया
हम्म।
तो एरर में एस एच शो होगा,
हम्म,
और अगर एरर नहीं आया तो आगे जाएँगे।
जी।
यही होगा।
हाँ जी।
ठीक है, हाँ, फ्लो सही से नहीं बनाओगे तो चीज़ें नहीं होंगी।
जी।
ठीक है, और ध्यान नहीं दोगे तब भी नहीं होंगी।
हाँ जी।
खाली फ्लो बनाने से काम नहीं चलेगा। तो ये है, तो हमारा फ्लो में सबसे पहला क्या है, गेट रिकॉर्ड्स। ठीक है, सबसे पहले हम करेंगे get record, get account address.
हाँ जी।
तो कैसे करेंगे, उसके लिए किस बेस पे करेंगे, किस बेस पे करेंगे अकाउंट का एड्रेस के गेट को?
अगर हाँ, हाँ, अगर एड्रेस फील्ड ब्लैंक है।
अकाउंट एड्रेस है उसको किस बेस पे गेट करेंगे? नहीं, बट गेट किस बेस पे करेंगे, किस अकाउंट का, मतलब एड्रेस फील्ड तो हजार अकाउंट में ब्लैंक हो सकती है, तो सब में किस कर देंगे। एड्रेस फील्ड अगर मेरे यहाँ हजार अकाउंट हैं और हजारों में ब्लैंक है तो मैं सारे अकाउंट एड्रेस कर दिखा दूंगा वहां पे।
नहीं भैया, जो उस रिकॉर्ड से, मतलब जिस रिकॉर्ड में है डिटेल पेज में उसी के।
और वो चीज़ मुझे कैसे पता चलेगी कि वो किस अकाउंट का है?
रिकॉर्ड आईडी से भैया।
रिकॉर्ड आईडी से। और रिकॉर्ड आईडी कैसे मिलेगी मुझे?
उसके लिए तो भैया वेरिएबल बनाना पड़ता है उसका।
उसके लिए वेरिएबल बनाना पड़ेगा। कैसा?
रिकॉर्ड रिकॉर्ड आईडी वाला।
रिकॉर्ड आईडी वाला वेरिएबल बनाना पड़ेगा।
हाँ जी।
<coughs> हम्म, वो बनाना पड़ेगा रिकॉर्ड आईडी वाला वेरिएबल। ठीक है, तो सबसे पहले हम वेरिएबल बनाएंगे, इसका नाम होगा रिकॉर्ड आईडी। डेटा टाइप होगा text, available for input yes, done.
हम्म, जी।
ठीक है, अब हम यहाँ पे गेट करेंगे एक record, get record, get record से करेंगे ना,
हाँ जी।
गेट रिकॉर्ड्स करेंगे। और यहाँ पे क्या करेंगे, गेट अकाउंट इंफॉर्मेशन।
हम्म,
ठीक है, अकाउंट की इंफॉर्मेशन ही गेट करेंगे हम,
हाँ जी।
तो हमारा इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, API name G R account record. ठीक है, अब आते हैं ऑब्जेक्ट में, कौन सा ऑब्जेक्ट चाहिए हमें, अकाउंट, वो हमें पता है।
जी।
कंडीशन क्या है अकाउंट की, आईडी इक्वल्स जो हमारे पास रिकॉर्ड आईडी है।
हम्म, हाँ जी।
कंडीशन समझ में आ गई ना। ओनली द फर्स्ट रिकॉर्ड्स चाहिए हमें और सारी फील्ड्स उनको करने दो, हमें उसके जो है फील्ड से कोई लेना देना नहीं है, उसको ऐसे ही रहने दो।
हम्म, ठीक।
ठीक है, अब हम इसको सेव कर लेते हैं सबसे पहले, और यहाँ पे नाम दे देंगे वही screen update account address flow. ठीक है, और जो भी हमारा एपीआई नेम चेंज करना है करो, नहीं करना है मत करो, और इसको सेव कर दो।
जी।
तो ये हमारा हो गया। नेक्स्ट हमें क्या करना है, चेक करना है सक्सेस आया या फेलियर हुआ। ठीक है, तो सक्सेस और फेलियर कैसे पता चलता है, फॉल्ट पाथ से।
हम्म। जी।
तो इसमें फॉल्ट पाथ ऐड करेंगे और यहाँ पे स्क्रीन डालेंगे क्योंकि दिखाना है आउटपुट, तो एरर आएगा। और यहाँ पे क्या आएगा, एरर गेट अकाउंट,
हम्म,
ठीक है, मतलब बेसिकली लेबल जो भी देना है दे दो। <clears throat> हेडर नहीं दिखाना है हटा दिया। अब हमें स्क्रीन यहाँ पे दिखानी है, आउटपुट दिखाना है, बेसिकली डिस्प्ले टेक्स्ट से आउटपुट दिखेगा।
हम्म, हम्म,
और इन इस पे हम देखेंगे एरर गेट अकाउंट
हम्म।
मैसेज क्या दिखाना है, कहाँ से मिलेगा हमको, कहाँ से मिलेगा हमको मैसेज?
भैया फॉर्मूला क्रिएट करेंगे उसके लिए।
और बिना फार्मूला के नहीं मिलेगा,
हम्म, नहीं मिल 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 जाएगा भैया फ्लो, और उसमें वो आता है।
बिना फार्मूला के फ्लो में। हम्म, अब इसमें से क्या है, फ्लो आता है, फ्लो से क्या है,
फ्लो के नीचे भैया इसमें ही आता है वो एरर मैसेज करके। हाँ, fault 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 message, fault message.
कहाँ है इसमें कौन सा है? ठीक है, फ्लो डॉट फॉल्ट मैसेज। अब जो भी इसकी स्टाइलिंग वगैरह करनी है वो कर दो। नहीं करना अगर मुझे फार्मूला क्रिएट, तो जरूरी है फार्मूला क्रिएट करना है कि फार्मूला सही होगा।
नहीं भैया, हम अपनी तरफ से मैसेज दे सकते हैं, डिस्प्ले कर सकते हैं।
डन, ये पार्ट हो गया हमारा, इसको सेव करो। ठीक है, नेक्स्ट हमारा अगर नहीं, एरर नहीं आ रहा है, सक्सेस है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, अब हमें स्क्रीन शो करानी है जिसमें हमारा एड्रेस होगा पूरा का पूरा, अकाउंट का एड्रेस डिस्प्ले होगा बस, और कुछ नहीं डिस्प्ले होगा।
हाँ जी।
ठीक है, यही शो कराना हमें।
हम्म,
तो उसके लिए हमें कुछ भी डिस्प्ले कराने के लिए हमें यहाँ इनपुट लेने के लिए क्या होता है, स्क्रीन।
स्क्रीन। हाँ जी।
तो हम यहाँ पे स्क्रीन ऐड करेंगे और इसको दे देंगे अकाउंट एड्रेस इंफॉर्मेशन। ठीक है, अकाउंट एड्रेस इंफॉर्मेशन, हेडर फिर से हाइड करेंगे।
हम्म,
अब यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो है कि update address, sorry display the address in the form of input.
Hmm,
Input format में हमको एड्रेस शो करना है।
जी।
ठीक है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, अब आउटपुट नहीं लेंगे, यहाँ
हम्म, हम्म,
इनपुट लेंगे।
जी।
अब इनपुट में हमारे पास क्या होता है, एड्रेस होता है इनपुट में, तो हम एड्रेस ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो यहाँ पे हमको ये अपने आप एड्रेस बना के दे देगा।
हम्म,
और यहाँ पे हमें सिर्फ ये देना है। अब अकाउंट में दो तरह के एड्रेस होते हैं। अब अगर अकाउंट में जाओ, कोई भी अकाउंट खोलो तो इसमें दो तरह के एड्रेस होते हैं, बिलिंग एड्रेस, शिपिंग एड्रेस।
हाँ जी।
ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ये बनाएंगे बिलिंग एड्रेस।
हम्म, हम्म, ठीक।
ठीक है, और हमें शिपिंग एड्रेस भी चाहिए और साथ में ही चाहिए।
हाँ जी।
अब या तो हम ऊपर नीचे करें, इससे अच्छा हम सेक्शन लेके अगल बगल कर देंगे, जैसा salesforce में है।
हम्म,
इधर हो गया बिलिंग एड्रेस, बगल में हम कर देंगे शिपिंग एड्रेस,
जी।
ऐसे।
ठीक है, क्योंकि वो सेक्शन हमारा काम कर जाएगा। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज है वो ये है कि इनमें वैल्यू भी तो शो करानी है हमें,
हाँ जी।
इनमें वैल्यू शो होनी चाहिए ना पहले से जो अकाउंट में है
हम्म। वही भाई।
वो वैल्यू शो होनी चाहिए।
जी।
और ये शो होगी अग- अगर याद हो हमने जब पहले बात करी थी इन, जिस दिन हमने इनपुट वगैरह का बात किया था, एलिमेंट्स वगैरह का बात किया था, तो हमें अगर डिफॉल्ट वैल्यू ऐड करनी हो तो हम यहाँ पे दिखा सकते हैं।
हम्म,
जैसे कि इसमें अगर हम दिखा दें अयोध्या, ठीक है, अगर हमें इसमें दिखाना है सिटी वैल्यू में अयोध्या धाम, तो यहाँ पे दिखा रहा है सिटी वैल्यू में अयोध्या धाम आ रहा है।
हाँ जी।
ठीक है,
हम्म।
ऐसे ही हम कहीं पे भी दे दें, अगर कंट्री वैल्यू में दे दें हम भारत, तो यहाँ पे भारत आ रहा है।
हम्म, हाँ जी।
पोस्टल कोड वैल्यू में हम कुछ भी दे दें तो पोस्टल कोड में दिखाएगा।
जी।
ठीक है, स्टेट प्रोमिनांस में यूपी, ठीक है, तो वो यहाँ पे आ रहा है, ये दिख रहा है।
हम्म, जी।
स्ट्रीट, स्ट्रीट किधर गया इसमें, स्ट्रीट कहाँ है, स्ट्रीट कंट्री लेबल स्टेट, ये रहा स्ट्रीट, सॉरी हाँ, one two three main street, ठीक है,
जी। हम्म,
ये किया तो ये हमें दिख रहा है। ये था, ये ऐसा ऑप्शन है जो हार्ड कोडेड है।
हाँ जी।
ठीक है, ये ऐसा ऑप्शन है जो हार्ड कोडेड है।
हम्म,
अब हमें क्या करना है, हमें एक्चुअली में ऐसा चाहिए कि हमें वही दिखाना है, हमें वही दिखाना है जो एक्चुअली में अकाउंट में पॉपुलेटेड है।
जी।
ठीक है, जो एक्चुअली में अकाउंट में पॉपुलेटेड है।
हम्म,
ठीक, तो अब अकाउंट में पॉपुलेटेड है वो हमको कहाँ से मिलेगा कि अकाउंट में पॉपुलेटेड है?
हम्म,
हमें ये कैसे पता चलेगा कि कौन सा एड्रेस अकाउंट के कौन से फील्ड में है? मतलब हमें अगर यहाँ पे सिटी वैल्यू शो करानी हो तो हमें कहाँ से मिलेगी, ये कौन से कहाँ पे है जो हमें सिटी वैल्यू मिलेगी?
ये हाँ भैया अकाउंट के अंदर ही मिलेगी वो तो ए- उसके एड्रेस में।
अकाउंट के अंदर हमको मिलेगी एड्रेस है, और वो अकाउंट कहाँ है हमारे पास? अकाउंट कहाँ है हमारे पास? इस पूरे फ्लो में कहीं अकाउंट है हमारे पास जहाँ पे हमको इसकी वो इन्फॉर्मेशन मिल सके?
हम रिकॉर्ड गेट किए हैं भैया।
तो बोलते क्यों नहीं हो?
हम्म,
नहीं बोलना है तो बता दो।
नहीं वो सोच रहा था भैया फिर उसको मैचिंग भी करेंगे ना, स्टेट को स्टेट के साथ।
तो वो मैचिंग करने वाला ठीक है, बट बोलो तो।
हाँ सर।
ठीक है, सिटी वैल्यू में हमें वो सिटी दिखानी है, ये बिलिंग एड्रेस की बात हो रही है यहाँ पे, और यहाँ पे शिपिंग एड्रेस की।
ओके।
तो सिटी वैल्यू में हमें वो अकाउंट की बिलिंग सिटी दिखानी है।
हम्म।
ठीक है, तो हमारे हमने अकाउंट गेट किया है और इस अकाउंट में हमें अकाउंट की सारी फील्ड्स है।
जी। हम्म।
तो हम यहाँ पे खुद ना लिख के कि क्या है क्या नहीं है, यहाँ पे हम वेरिएबल से उठाएँगे जो हमारा रिकॉर्ड सिंगल वेरिएबल है जो कि गेट रिकॉर्ड से आया है।
हम्म। ओके।
ठीक है, तो इस पे हम क्लिक करेंगे।
हम्म,
ठीक,
जी।
अब यहाँ पे हमने जैसे क्लिक किया, यहाँ पे अकाउंट की सारी फील्ड्स आ गई, इंक्लूडिंग कि उसके मास्टर्स की क्या फील्ड्स हैं।
जी।
ठीक है, अब ये जब आ गया हमारे पास, तो इसमें हमें क्या चाहिए, बिलिंग सीट, बिलिंग स्ट्रीट।
हम्म
ठीक है, एड्रेस एक कंपोजिट फील्ड होता है।
हम्म इस हम्म,
ठीक है, एड्रेस एक कंपोजिट फील्ड होता है, एड्रेस में अलग अलग फील्ड नहीं होती।
हाँ जी।
तो यहाँ पे स्ट्रीट के लिए अगर यहाँ पे बिलिंग सर्च करोगे तो बिलिंग से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगी।
ओके। जी।
ठीक है, तो अब यहाँ पे है बिलिंग स्ट्रीट।
जी। हम्म।
ठीक, तो बिलिंग स्ट्रीट सेलेक्ट कर लो। ऐसे ही कंट्री में अकाउंट रिकॉर्ड पे पहले जाओ और फिर यहाँ पे सर्च करो बिलिंग कंट्री।
हाँ,
ये स्टैंडर्ड फील्ड होती है तो हमें ज्यादा वो करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, बिलिंग पोस्टल कोड में सेम चीज, account record, billing postal code. State में similarly account record, billing state, state provenance.
हम्म,
ठीक है, और फिर स्ट्रीट में वही अकाउंट रिकॉर्ड, बिलिंग स्ट्रीट।
हम्म, हम्म,
ठीक है, तो ये तुम्हारे वैल्यूज पॉपुलेट हो गई यहाँ पे, डिफॉल्ट वैल्यूज।
हाँ
तो जो भी अकाउंट से आएगा वो इसमें पॉपुलेट हो जाएगा।
ओके।
ठीक है, ये चीज है।
हाँ जी।
अब उसके बाद जो है हमारे पास आता है पॉपुलेट करने की बारी शिपिंग एड्रेस में।
हम्म, जी।
ठीक है, तो यहाँ पे भी सेम चीज करना पड़ेगा तुम्हें। सिटी वैल्यू में अकाउंट, अब अब कौन सी फील्ड सर्च करोगे?
हम्म। शिपिंग। शिपिंग।
शिपिंग, शिपिंग स्ट्रीट सबसे पहले ऊपर आता है स्ट्रीट, सॉरी ये सिटी है, ओके सिटी।
हाँ जी। शिप शिपिंग। हाँ जी।
उसके बाद कंट्री में अकाउंट में आ गया शिपिंग कंट्री।
जी।
ठीक है, अब मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि मुझे एपीआई नेम पता है। पोस्टल कोड में पेस्ट करेंगे और प्रोविनेंस में, प्रोविनेंस में और स्ट्रीट में, तो शिपिंग है शिपिंग स्ट्रीट ये रहा, और पोस्टल कोड है shipping postal code and provenance है स्टेट, शिपिंग स्टेट।
हम्म, हम्म, जी।
ठीक है, ये हमारी वैल्यूज हैं और हमारा काम हो गया।
हाँ जी।
ठीक है, उसके बाद फिर हम आते हैं फूटर में, जहां पे हम देंगे कि कॉन्फ़िगर फूटर, और इसको बोल देते हैं फिनिश में, इसके आगे बोल देते हैं अपडेट
हम्म।
अकाउंट एड्रेस, ठीक है, अपडेट अकाउंट एड्रेस जो कि हमें करना है, ठीक है।
जी।
अब यहाँ पे इमोजी चाहो तो इमोजी ऐड कर सकते हो, जो हमने कल भी बात करी थी कि यहाँ चाहो तो इमोजी हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है।
हाँ जी। हम्म। जी।
एड्रेस लोकेशन का जो भी ऐड करना है वो कर सकते हो, ठीक है।
हम्म।
तो वो अपडेट एंड ऑल कर सकते हो, ठीक। यहाँ पे डाल दिया, ये हो गया हमारा। अब अपडेट करना है हमें, ठीक है, अपडेट करना है यहाँ पे, ठीक।
हाँ जी।
तो <clears throat> अब बात करते हैं अपडेट की। तो इसके बाद जब उसने अब इंफॉर्मेशन चेंज कर दी या कुछ भी कर दी तो अब अपडेट करेगा, यही करेगा, यही हमारा लिखा है ना अपडेट रिकॉर्ड,
हाँ जी। जी।
है ना।
हम्म।
अब अपडेट रिकॉर्ड के लिए यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे और हमें चाहिए अपडेट रिकॉर्ड्स, तो हम अपडेट रिकॉर्ड्स यूज करेंगे, ठीक है।
जी। हम्म।
उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा, अब दे देंगे अपडेट अकाउंट एड्रेस, ठीक है, ये हो गया। अब डिस्क्रिप्शन में देना है तो दे दो। अब यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, देखो हमने पहले डिस्कस किया था कि जब भी हम कोई रिकॉर्ड अपडेट करते हैं तो उसमें दो चीज, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और वो क्या है,
आईडी भैया।
रिकॉर्ड आईडी।
हाँ जी।
तो वही वो कह रहा है इसमें, कह रहा है कि use the IDs and all the field values from a record और कलेक्शन, फ्रॉम अ रिकॉर्ड और रिकॉर्ड कलेक्शन, ठीक है।
जी। हम्म,
तो अगर वो हमारे पास कोई रिकॉर्ड वेरिएबल है या रिकॉर्ड कलेक्शन वेरिएबल है, उसमें आईडी पहले से है, तो हम उसको यूज कर सकते हैं। तो क्या लगता है कि हमारे पास रिकॉर्ड या रिकॉर्ड कलेक्शन वेरिएबल पहले से है, इनमें से कोई भी एक रिकॉर्ड या रिकॉर्ड कलेक्शन वेरिएबल्स में कोई भी एक पहले से है,
हाँ, रिकॉर्ड है भैया हमारे पास।
रिकॉर्ड है, तो हम उसको यूज कर सकते हैं ना, क्योंकि उसमें रिकॉर्ड आईडी है।
हम्म, हाँ जी।
पहला ऑप्शन ये हुआ। दूसरा ये हुआ कि specify conditions to identify records and set the fields individually,
हम्म।
ठीक है। वो ये कह रहा है कि आपके पास रिकॉर्ड आईडी है और आप फील्ड्स मैनुअली ऐड कर रहे हो, ठीक है।
हाँ जी।
जैसे कि सेकंड वाला अगर सेलेक्ट किया तो ये पूछेगा आपको कौन सा ऑब्जेक्ट अपडेट करना है, अकाउंट है, किस कंडीशन पे अपडेट करना है।
अकाउंट। हम्म।
तो लेट्स से हमारे पास है आईडी इक्वल्स रिकॉर्ड आईडी, ठीक है, तो ये अपडेट हो जाएगा।
हम्म।
अब यहाँ पे कौन कौन सी फील्ड्स अपडेट करनी है वो कर दो, जैसे कि शिपिंग एड्रेस, शिपिंग स्ट्रीट, क्या वैल्यू आनी चाहिए, है ना, वो सब कर सकते हो।
हम्म, हाँ जी।
ये हमारे पास तब ऑप्शन अच्छा होता है जब हमारे पास रिकॉर्ड ना हो और हम नॉर्मली हमारे पास सिर्फ रिकॉर्ड आईडी हो और हमें कुछ वैल्यूज अपडेट करनी है,
हम्म। जी।
ठीक है। अब हमारे पास पहले से ही रिकॉर्ड है और उस पर वैल्यू हम अपडेट कर रहे हैं, ठीक है, तो हम उस चीज के लिए यूज करेंगे यूज ये वाला जिसमें हमारे पास रिकॉर्ड है, फर्स्ट ऑप्शन, इसको चूज करेंगे।
हम्म। जी। हम्म।
हमारा जो वेरिएबल है सिंगल वेरिएबल, इसको चूज करेंगे एंड सेव। ये अपडेट हो गया। तो जो भी चेंज होगा इनपुट में इस वेरिएबल में अपने आप रिफ्लेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे वैल्यू में उसको पहले से ही, उस वेरिएबल को पहले से ही डाल रखा है कि इसमें कुछ भी चेंज करोगे तो यहाँ पे ये दिखेगा, ठीक है।
हम्म। जी।
और इसमें क्या बोलते हैं, आप अगर कुछ भी वो करते हो, उस क्या बोलते हैं उसको, आ, हाँ, अगर जो भी वैल्यू होगी इस वेरिएबल में तो उस पे भी आपका दिखेगा इनपुट में, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये हो गया। अब नेक्स्ट हमारा क्या कहता है, अपडेट रिकॉर्ड है तो चेक करो एरर आ रही है सक्सेस आ रहा है, ठीक है।
हम्म,
अगर सक्सेस है तो हमें सक्सेस मैसेज शो कराना है, अगर एरर है तो हमें एरर मैसेज शो कराना है, ठीक है। और दोनों के केस में हमें एंड कर देना flow को,
जी।
ठीक, यही करना है, है ना।
हम्म।
तो अब हमें क्या करना है, सक्सेस और एरर।
हाँ जी।
सक्सेस एरर कैसे पता चलेगा, इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे add fault path, again fault path से हमें होता है हमारा, प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्क्रीन ऐड करेंगे और करेंगे update error screen,
हाँ जी। इसको। हम्म।
header hide कर देंगे, नहीं चाहिए, display outcome, sorry display text, और यहाँ पे वही अपडेट एरर मैसेज, किसके अंदर होगा, flow के अंदर होगा, फॉल्ट मैसेज होगा।
जी। हम्म।
ये अब तो कई बार देख चुके हैं तो ये बार बार बताने की जरूरत नहीं है।
हाँ
जो भी इसकी कलरिंग एंड ऑल जो भी करनी है वो कर लो। ये हो गया, एरर आया तो वो चला गया और एंड कर दिया उसने flow, हमारा काम खत्म।
जी।
और अगर एरर नहीं आया तो हमें मैसेज शो करना है कि रिकॉर्ड सक्सेसफुली अपडेटेड, ठीक है।
जी। हम्म,
तो उसके लिए भी हमें स्क्रीन चाहिए, तो यहाँ पे स्क्रीन ऐड करेंगे और यहाँ बोलेंगे रिकॉर्ड अपडेटेड, ठीक।
जी।
हेडर हाइड करेंगे, डिस्प्ले टेक्स्ट यहाँ पे यूज कर लो या फिर कॉल स्क्रिप्ट यूज कर लो, तो हम कॉल स्क्रिप्ट यूज करेंगे और एपीआई नेम दे दें रिकॉर्ड अपडेटेड स्क्रिप्ट, ठीक है।
पॉलिसी।
और यहाँ पे हम देंगे कि रिकॉर्ड अपडेटेड, जो भी मैसेज देना है यहाँ दे सकते हो, ठीक है। Size and all, colour and all जो भी चेंज करना है वो अपना कर सकते हो अपने हिसाब से, हमें जो है कोई ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है इस पे, ठीक है।
जी।
ये हो गया एंड डन।
अब हमारा जो ये फ्लो था वो हमने यहाँ पे रेप्लिकेट कर लिया, ठीक है। और अब हमें इसको डिबग करना पड़ेगा। कभी कभी होगा कि ये जो तुम्हारा फ्लो है वो पूरा सटीक सही नहीं बना है, उस केस में तुम्हें क्या करना पड़ेगा, फ्लो बनाने के बाद हो सकता है इसको चेंज करना पड़े।
हम्म,
जब डिबग करोगे तो पता चलेगा वो अच्छा ये वाला मिसिंग है यहाँ पे, तो वो यहाँ पे तुम्हें चेंज करना पड़ सकता है, ठीक है, कि यहाँ पे ये पार्ट मिसिंग है तो इसको ऐड कर देते हैं, ठीक है।
हम्म, जी जी। हम्म, जी, हम्म।
ये तुम्हारा फ्लो है ओवरऑल। अब इसको डिबग करोगे बिना बिना एक्टिवेट किए, तो डिबग पे क्लिक करेंगे और जैसे ही डिबग करोगे ये आपसे इनपुट मांगेगा। इनपुट क्यों मांग रहा है, इसका रीजन क्या है?
क्योंकि भैया उसको रिकॉर्ड आईडी देनी पड़ेगी ना, तभी वो उसका जो एड्रेस है वो ले पाएगा।
हाँ, इसलिए ये रिकॉर्ड आईडी का हमें इनपुट यहाँ पे कोई भी एक रिकॉर्ड आईडी दे दो उसको, रन कर दो तो वो, हाँ ये वो एड्रेस में ही पूरा का पूरा दे रहा है, स्ट्रीट में ही, क्योंकि वो पूरा का पूरा स्ट्रीट में ही होगा फॉर श्योर है, ठीक है।
हम्म,
यहाँ पे जो वैल्यू है स्ट्रीट फील्ड में ही है, अगर एडिट करेंगे तो ये देखोगे स्ट्रीट फील्ड में ही है, ठीक है।
जी। हम्म,
एक जगह पे है ओ आर, वो स्टेट प्रोमिनेंस में आ रहा है, ठीक है।
हम्म,
तो अगर हमें इसको चेंज करना हो, for example United States country हो गई, वो यहाँ पे आ गई, पोस्टल कोड ये हो गया स्ट्रे, और ये जो हो गया इतना,
हम्म, सिटी।
ये हो गया सिटी, ठीक।
हम्म,
ऐसे ही इसमें भी सेम चीज, ठीक है, एक मिनट। हम्म, तो ये हमने पूरा का पूरा चेंज कर दिया यहाँ पे, ठीक है।
जी।
अब हम अगर अपडेट अकाउंट एड्रेस करेंगे तो ये अपडेट हो जाएगा पूरा, हो जाना चाहिए अगर कोई एरर नहीं है तो, है ना।
हाँ जी।
तो हम इसको अपडेट करते हैं और अबे हटना, ठीक है। ये कह रहा है रिकॉर्ड अपडेटेड, यहाँ पे भी मैसेज पूरा का पूरा सही आ रहा है, ठीक है।
जी। हम्म,
अब अगर हम यहाँ पे वापस आए अपने अकाउंट पे, इसको कैंसिल कर दें और एक बार फिर से रिफ्रेश कर दें, तो वो जो हमारा फील्ड्स हैं सही फील्ड में सही वैल्यू दिखनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे एडिट करें इसको, तो अब अगर देख, एक मिनट, अभी भी वही आ रहा है, ऐसा कैसे हो रहा है? कैच की वजह से, क्योंकि अपडेट तो हो रहा है। इसने रिकॉर्ड को ऑल रिकॉर्ड्स were added already to update, okay when the next screen, okay ready to be updated when the next screen pause और लोकल एग्जीक्यूटेड द इंटरव्यू फिनिश्ड। अच्छा, फिनिश कर देते हैं, ठीक है। अब फिनिश हो गया, अब देखते हैं क्या हुआ। चेंज तो होना चाहिए, यही रिकॉर्ड आईडी ली थी ना हमने,
हाँ।
रिकॉर्ड आईडी ये रही और ये रहा अकाउंट, इसको ऐड करते हैं। हम्म, अभी भी इश्यू दे रहा है फॉर श्योर, ये कुछ ना कुछ उसका इश्यू है कैच का।
हम्म।
हमारे सिस्टम में वो कैच का इश्यू होता है जैसे कभी कभी salesforce बहुत परेशान करता है। अभी भी अपडेट नहीं हुआ ये, बट हमारे फ्लो में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, सब कुछ सही चल गया है हमारा। ठीक है।
हम्म।
हाँ, तो ये हमारा पे सब कुछ सही चल रहा है, मस्त, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम यहाँ पे देखें, एक मिनट एक मिनट, अगर हम यहाँ पे देखें अपडेट रिकॉर्ड पे इसने क्या किया, update record, update account address, hmm, problem तो है। क्या प्रॉब्लम है वो ये यहाँ पे बिलिंग कंट्री नल ले रहा है, बिलिंग स्ट्रीट तो मैं पूरा वही ले ले रहा है जो उसमें है, शिपिंग पोस्टल कोड में भी नल ले रहा है, शिपिंग कंट्री में भी नल ले रहा है।
हम्म।
तो वो बेसिकली जिस तरह से हम चाह रहे हैं वो उस तरह से चल रहा नहीं है।
हम्म।
ठीक है। हाँ, डिबग करने के ये फायदा होता है कि एक्चुअली में नहीं चला।
हम्म,
ठीक है, अब नहीं चला इसका रीजन मुझे भी नहीं पता है क्या रीजन है, बट इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे उसका हम दूसरा तरीका देख रहे हैं।
हम्म,
अभी हमने अपडेट रिकॉर्ड किसके बेस पे किया था कि हमारे पास एक रिकॉर्ड है उसको अपडेट कर दो। तो इसने क्या किया है पता है, जो यहाँ पे उसको मिला है उसी को अपडेट किया है, स्क्रीन वाला कोई बॉर्डर ही नहीं किया।
हाँ जी।
ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इस गेट रिकॉर्ड पे स्पेसिफाई करेंगे कंडीशन और उसके बेस पे अपडेट करेंगे।
हम्म,
ठीक,
जी जी।
यहाँ पे हमें क्या अपडेट करना है, अकाउंट किसके बेस पे अपडेट करना है, अकाउंट की आईडी इक्वल टू रिकॉर्ड आईडी जो भी है हमारे पास।
हम्म।
कौन कौन सी फील्ड अपडेट करनी है, तो हमारे पास शिपिंग स्ट्रीट है, हमारे पास शिपिंग सिटी है, स्ट्रीट, सिटी,
हम्म,
पोस्टल, स्टेट, उसके बाद कंट्री, देन पोस्टल कोड।
जी।
ठीक है, ये हमारे पास आ गया पोस्टल कोड।
हम्म,
ठीक,
हाँ जी।
अब इसमें वैल्यू कैसे लाएँगे हम, वैल्यू लाएँगे इस पे, ये वैल्यू जो है इस पे होवर करेंगे।
इस
स्क्रीन कंपोनेंट में हमारा बिलिंग एड्रेस है, इस पे जाएँगे, ये लेकिन ये शिपिंग एड्रेस की है तो हम शिपिंग एड्रेस पे जाएँगे।
हाँ जी। हम्म,
और फिर यहाँ पे हमें क्या चाहिए, यहाँ पे स्ट्रीट।
हाँ जी।
ठीक है, तो यहाँ पे शिपिंग स्ट्रीट, शिपिंग यहाँ पे स्ट्रीट, स्ट्रीट ये रहा स्ट्रीट वैल्यू। ठीक, ये सेलेक्ट करो, स्ट्रीट आ गया।
हम्म, हम्म,
इस तरह शिपिंग एड्रेस से सिटी चाहिए तो यहाँ से सिटी ले लो, सिटी वैल्यू। इसी तरह शिपिंग एड्रेस से स्टेट चाहिए तो ये प्रोविनेंस।
जी।
शिपिंग एड्रेस से कंट्री चाहिए तो कंट्री।
हम्म,
ठीक है, इसी तरह शिपिंग एड्रेस से पोस्टल कोड चाहिए तो पोस्टल कोड, किधर गया, ये रहा। ठीक है, तो ये हमारा शिपिंग एड्रेस का हो गया, इसने बता दिया शिपिंग एड्रेस के अंदर जाके हमने ये उठा लिया, इसके अंदर डाल दिया।
जी।
ठीक, अब जो हमारे पास है वो है बिलिंग एड्रेस का, तो उसकी भी पांच फील्ड्स हैं, वो भी कर लेते हैं।
हम्म, हम्म,
तो बिलिंग एड्रेस की billing street, billing city, billing state, ठीक है, billing state, billing country and then postal code. ठीक है, और वही चीज हमें यहाँ पे रिपीट करनी है।
जी।
जो भी हमारा बिलिंग एड्रेस है इसमें क्या है, पोस्टल कोड, पोस्टल कोड डाल देंगे। बिलिंग एड्रेस में क्या है, कंट्री, इसमें कंट्री डाल देंगे। देन सेम चीज बिलिंग एड्रेस में स्टेट, तो, तो स्टेट प्रोमिनेंस ये रहा, बिलिंग सिटी। इसमें कोई कुछ कंफ्यूजन तो नहीं है कि यहाँ पे हम क्या क्या रहे हैं, मतलब हम बिलिंग एड्रेस के अंदर कैसे जा रहे हैं?
नहीं भैया।
क्यों नहीं कंफ्यूजन नहीं है तो क्यों हम अंदर जा रहे हैं?
क्यों? क्योंकि भैया हमने बिलिंग के अंदर ये सारे बनाए थे ना।
हम्म, ठीक है।
हम्म,
अब इसको सेव कर दिया हमने।
हम्म,
ठीक है, अब ये हो गया।
जी।
अब अगर हम फिर से इसको डिबग करें सेम रिकॉर्ड आईडी के लिए, तो फिर से रिकॉर्ड तो वो वही दिखाएगा, इंफॉर्मेशन वही दिखाएगा उसमें जो उसको चाहिए।
हम्म, जी।
ठीक है, तो इस पे रिकॉर्ड आईडी पे अपना आईडी डाल दिया, रन किया और यहाँ पे आ गया। ठीक है, और कंट्री हम यही ले लेंगे जो हमारी है कंट्री।
हम्म,
पोस्टल कोड है हमारा ये, स्टेट है ओ आर, और इसके लिए है पोर्टलैंड जो है हमारा सिटी हो गया, और हमने पूरा हटा दिया यहाँ पे। ठीक है, यहाँ तक।
जी।
अब हम सेम चीज यहाँ पे भी डाल देते हैं, इसकी जगह हम डाल देते हैं one two three main street.
हम्म,
ठीक है, और कंट्री तो यूनाइटेड स्टेट होगी, स्टेट हम डाल देते हैं ओ आर जो कि हमारा स्टेट हो गया, पोस्टल कोड जो भी हमारा है, सिटी हमारा <clears throat> जो है इसमें हम डालेंगे पोर्टलैंड ओरेगॉन। ठीक है, ये दोनों डाल दिया। अब अगर हम इसको अपडेट अकाउंट एड्रेस पे क्लिक करें तो यहाँ पे अपडेट हो गया। अब अगर इधर देखोगे, ठीक है, अब यहाँ पे देखोगे तो अपडेट रिकॉर्ड्स में क्या दिखा रहा है, बिलिंग सिटी में पोर्टलैंड, बिलिंग कंट्री में United State, billing coastal, billing postal में कोड में ये वैल्यू हमने डाली हुई है।
हम्म, हम्म, हाँ जी।
तो अगर अब, अब हम अगर अकाउंट पे जाएं और इसको रिफ्रेश करें तो हमें अपडेटेड वैल्यू दिखेगी। ठीक है, तो अपडेटेड वैल्यू नीचे आओगे तो ये देखो दिख गई, एडिट करो, सब में सही इंफॉर्मेशन आ रही है।
हाँ जी।
ठीक है, इसका मतलब कि हमारा जो फ्लो है वो सही काम कर रहा है।
हम्म, जी।
अब अगर हम आके फिर से इसको रन अगेन पे क्लिक कर दें कि रन अगेन, तो ये सही इंफॉर्मेशन दिखाएगा
जी।
सही जगह पे। ठीक, तो इसको क्लोज करते हैं, फ्लो हमारा सही काम कर रहा है, इसको एक्टिवेट करते हैं एंड डन।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब हमें बस जाके अकाउंट के रिकॉर्ड पेज में ऐड कर देना उसको बस, ठीक है।
जी ठीक। हम्म,
ऐड करने के लिए प्रोसेस सेम है, गियर आइकॉन पे क्लिक करो, एडिट पेज पे जाओ, ठीक है, और यहाँ पे जाके
हम्म, हम्म, तो
flow जो भी है हमारा वो ऐड कर दो flow को,
जी ठीक।
ठीक है।
हाँ जी।
अब जैसे कि ये flow है रिलेटेड रिकॉर्ड्स वाला, आप हटा के अब यहाँ पे हम कह देंगे, अ, screen update account address flow, record ID pass कर दो। मेक श्योर कि रिकॉर्ड आईडी पास कर रहे हो, नहीं तो वो उठाएगा नहीं अगर यहाँ पे ऐड कर रहे हो flow को, ठीक है।
हाँ जी। ठीक।
यहाँ पे ऐड करते हो तो पास करना पड़ेगा, अगर उसी flow को क्विक एक्शन में क्रिएट करोगे तो बेस्ड ऑन वो वेरिएबल अपने आप वैल्यू उठा लेगा वो,
जी ठीक।
और यहाँ पे तुम्हारा flow सही दिख रहा है, ठीक है।
हम्म,
अब इसके ऊपर कॉल स्क्रिप्ट रखनी है, अपडेट अकाउंट एड्रेस फलाना ढिमकाना जो भी, वो अपने आप हो जाएगा, ठीक।
जी।
तो ये तुम्हारा एक अपडेट रिकॉर्ड ऐसे काम करता है salesforce flow में।
हम्म,
अपडेट रिकॉर्ड की, अ, क्या है कैसे है वो पूरा का पूरा यहाँ तुम्हारा काम करता है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो तुम्हें एक्चुअली में करना है, ठीक है, I am not sure कि अभी भी कॉपीड है या नहीं, ठीक है। नेक्स्ट जो मैं तुम्हें जो करना है कि screen flow बनाना है, ठीक है, screen flow बनाना है।
हम्म, हम्म,
उसमें क्या करना होगा, screen flow में इनपुट लेगा screen flow, ठीक है, इसको समझो, यहाँ पे मैं सारा लिखने वाला नहीं हूँ।
हम्म, जी ठीक है।
screen flow में इनपुट लेगा किसके क्रिएट करने के लिए, अकाउंट क्रिएट करने के लिए इनपुट लेगा, ठीक है।
हम्म,
अब उसमें तुम्हें अगर सिर्फ दो ही फील्ड लेनी है, अकाउंट नेम, अकाउंट नेम और industry, you are free to take दो फील्ड, ठीक है।
hmm, ओके।
उसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो वो लेगा कॉन्टैक्ट क्रिएट करने की स्क्रीन, ठीक है। अब इसमें तुम्हें फर्स्ट नेम लेना है, लास्ट नेम लेना है, ईमेल लेना है, फोन लेना है,
ओके। ठीक है।
ठीक है, ये लेना है।
जी।
उसके बाद नेक्स्ट क्लिक करोगे तो आएगा अपॉर्चुनिटी क्रिएट स्क्रीन की,
हम्म, ठीक।
ठीक है। अपॉर्चुनिटी क्रिएट स्क्रीन, अपॉर्चुनिटी में क्या क्या ऑप्शन लेना है, एक तो नेम लेना है, अमाउंट लेना है, स्टेज लेना है, ठीक है, क्लोज डेट लेना है और डिस्क्रिप्शन लेना है। इतना शायद रिक्वायर्ड फील्ड जो भी आता है इसमें अपॉर्चुनिटी में वो लेना है,
जी।
ठीक है।
हम्म,
ये अगर हम देखें तो टाइप भी हमने शायद रिक्वायर्ड कर रखा है, अगर जो भी रिक्वायर्ड फील्ड है इससे लेना है, टाइप भी है तो टाइप भी ले लो, ठीक है, अगर टाइप है तो टाइप भी ले लो, ठीक, ये हो गया।
जी।
अब जब नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो यहाँ पे वो क्या करेगा, पहले अकाउंट क्रिएट करेगा,
हम्म,
फिर जो है कॉन्टैक्ट क्रिएट करेगा उसी अकाउंट के अंदर जो अभी क्रिएट हुआ उसके अंदर, इसी अकाउंट के अंदर कॉन्टैक्ट, ठीक है।
हाँ हाँ।
फिर अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेगा
हम्म।
उसी अकाउंट के अंदर।
जी।
फिर अपॉर्चुनिटी कॉन्टैक्ट रोल क्रिएट करेगा, opportunity contact role.
हम्म।
Opportunity contact role जो होता है वो मास जंक्शन ऑब्जेक्ट होता है अपॉर्चुनिटी और कॉन्टैक्ट के बीच में, ठीक है।
जी ठीक है।
तो तुम्हारे पास अपॉर्चुनिटी है, कॉन्टैक्ट है।
हम्म,
अगर हम यहाँ पे देखें अपॉर्चुनिटी कोई खोल के और देखें अपॉर्चुनिटी कॉन्टैक्ट रोल में कॉन्टैक्ट रोल्स, हाँ ये रिलेटेड लिस्ट होती है कॉन्टैक्ट रोल्स की, ठीक है। और ऐड कॉन्टैक्ट रोल्स अगर करेंगे तो ये कॉन्टैक्ट हो गया हमारा। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो रोल, हाँ रोल पूछेगा, रोल इसका दे दो, कोई भी रोल दे सकते हो, बिजनेस यूजर, डिसीजन मेकर, जो भी देना दे दो, कोई कोई हमें दिक्कत नहीं है, ठीक है।
ठीक।
और डन कर दो, ठीक है।
हम्म,
तो ये तुम्हारा कॉन्टैक्ट रोल हो गया, ठीक।
हम्म,
इसके लिए एक चीज और देखनी है कि अगर वैसे तो बाय डिफॉल्ट ये इनेबल्ड होता है, बट अगर इनेबल्ड नहीं है तो यहाँ पे जाके इनेबल, सॉरी कॉन्टैक्ट रोल, ठीक है, contact roles on contracts, contact roles on opportunities, ये वाला करना है तुम्हें। यहाँ पे इनेबल करना है।
हम्म,
अगर यहाँ इनेबल्ड नहीं है तो यहाँ पे जाना है, और वैसे इनेबल्ड होगा क्योंकि ये पिकलेस वैल्यूज ही दिखा रहा है हमको, ठीक है, तो वो करना है। और एक चीज जो यहाँ पे करनी है, अगर अकाउंट क्रिएट हो गया
ठीक। हम्म।
और कॉन्टैक्ट क्रिएट करते समय कोई एरर आ गई तो अकाउंट भी क्रिएट नहीं होना चाहिए,
ओके।
ठीक है।
हम्म।
अगर कॉन्टैक्ट क्रिएट हो गया, अकाउंट और कॉन्टैक्ट दोनों क्रिएट हो गए और अपॉर्चुनिटी क्रिएट करते समय एरर आ रही है तो वो क्रिएट नहीं होना चाहिए, ठीक है।
हम्म। जी।
अब ये नहीं, अब ये ये पोर्शन नहीं कर पाओगे,
ठीक। हम्म।
ठीक है,
जी।
वो जो है आप ये चीज नहीं कर पाओगे, ठीक है।
हम्म। ठीक।
अब वो नहीं कर पाओगे, इसलिए मैं एक सिंपल सा दिखा रहा हूं कि ये रोल बैक कैसे होगा बेसिकली, ठीक है। इसमें roll back the records if there is any error while creating any other object, ठीक है, while creating any other object, ठीक है। अब ये कैसे होगा ये मैं दिखा देता हूँ, सिंपल सा, ठीक है।
हम्म,
एक सिनारियो लेते हैं, हम अकाउंट क्रिएट की एक स्क्रीन लेंगे और कॉन्टैक्ट क्रिएट की एक स्क्रीन लेंगे, ठीक है।
जी।
और जब वो नेक्स्ट पे क्लिक करेगा तो हम अकाउंट को क्रिएट करेंगे और उसी अकाउंट के अंदर कॉन्टैक्ट को क्रिएट करेंगे, ठीक।
जी ठीक है। हम्म,
और अगर कॉन्टैक्ट क्रिएट करते समय एरर आएगी तो हम अकाउंट को भी क्रिएट नहीं करने देंगे, ठीक, ये एक सिनारियो है, इसमें कम से कम 20 से 25 मिनट लगेंगे इसको सॉल्व करने में।
हम्म,
ठीक है, तो हम आते हैं इसमें flows में एक नया फ्लो क्रिएट करते हैं, स्क्रीन फ्लो ही होगा।
हम्म, ठीक है।
ठीक है, इसका फ्लो डिजाइन नहीं करेंगे हम, क्योंकि अगर फ्लो डिजाइन करेंगे तो ज्यादा टाइम लगेगा।
हम्म,
ठीक है, वो फ्लो बाद में डिजाइन कर लेना।
जी ठीक।
ठीक है, स्क्रीन फ्लो सबसे पहले हमें क्या करना है, अकाउंट क्रिएट करने की स्क्रीन लेनी है। तो सबसे पहले एक स्क्रीन डालेंगे और यहाँ पे डालेंगे क्रिएट अकाउंट स्क्रीन।
है।
ठीक है,
जी।
हेडर्स हटाना है हटा दो, नहीं हटाना मत हटाओ। हमें क्या चाहिए, नेम चाहिए, तो लेट्स टेक अकाउंट का नेम, बस अकाउंट का नेम बहुत है।
हम्म,
ठीक है, अकाउंट का नेम एंड रिक्वायर्ड कर देते हैं इसको।
जी ठीक।
ठीक, ये हो गया, डन।
हम्म,
नेक्स्ट हमें इस पे नेक्स्ट के पे क्लिक करके हमें क्रिएट नहीं करना रिकॉर्ड, हमारी रिक्वायरमेंट है कि अब ही हम कॉन्टैक्ट का भी स्क्रीन लेंगे, कॉन्टैक्ट की भी इंफॉर्मेशन लेंगे।
हाँ जी।
ठीक है, तो अब हम फ्लो बिल्डर में जाएंगे और यहाँ पे एक और स्क्रीन लेंगे, कॉन्टैक्ट क्रिएट स्क्रीन, है ना।
हम्म, जी।
कंफ्यूजन तो नहीं है ना कि हम दो स्क्रीन लगातार ले रहे हैं?
नहीं भैया, क्योंकि नेक्स्ट करेंगे तो फिर वो कॉन्टैक्ट की शो करेगा।
हाँ ठीक है, तो यहाँ पे हमें नेम लेना है, तो हमने नेम ले लिया।
हम्म,
ठीक है, नेम में दोनों फील्ड आ गई, फर्स्ट नेम लास्ट नेम। ठीक है, और उसके बाद हमें ईमेल चाहिए तो हम यहाँ से ईमेल ले लेते हैं, ईमेल। ठीक है, यहाँ पे हम डाल देते हैं ईमेल, बस फोन उनके चाहिए नहीं तो रहने देते हैं। ठीक है, ये चीज हो गई।
जी।
अब हम डन करते हैं। हम्म, इसको पहले सेव कर देते हैं, यहाँ पे दे देते हैं screen create account with contact. ठीक है, ये कर दिया हमने एंड सेव।
जी।
तो हमारा फ्लो हो गया। अब हमें क्या करना है, करना है कि जब भी ये नेक्स्ट पे क्लिक करे तो पहले अकाउंट क्रिएट हो, उसके अंदर कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाए।
जी ठीक।
ठीक है, तो अब प्लस पे क्लिक करते हैं, क्रिएट रिकॉर्ड यूज करेंगे, क्रिएट रिकॉर्ड्स, है ना।
जी।
अब यहाँ पे जो अगर कंफ्यूजन होगा तो क्लियर हो जाएगा। हाँ, हम यहाँ पे क्रिएट रिकॉर्ड्स कह रहे हैं, हमारे पास पीछे दो रिकॉर्ड्स हैं। ठीक है, बट ये दोनों अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स के हैं,
हाँ जी। हाँ जी।
एक अकाउंट का है, कॉन्टैक्ट का है, तो हम क्रिएट रिकॉर्ड्स में नहीं यूज कर सकते दोनों एक साथ।
हम्म,
क्रिएट रिकॉर्ड्स में हमेशा एक ही तरह का रिकॉर्ड क्रिएट होगा, और अगर हम एक से ज्यादा क्रिएट करना भी चाहते हैं तो वो एक ही तरह का रिकॉर्ड होना चाहिए, वो चाहे अकाउंट का हो, वो चाहे कॉन्टैक्ट का हो, वो ऐसा ही होना चाहिए।
जी।
ठीक है, तो ये हमारा क्या बोलते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं यहाँ पे बताना, अगर कंफ्यूजन रहा हो तो, ठीक है, वो चीज वो है।
हम्म। हम्म।
तो ये हमारा हो गया कि इसमें हम एक ही रिकॉर्ड, सॉरी, हम पहले अकाउंट क्रिएट करेंगे क्रिएट रिकॉर्ड से, और फिर जो है उसके बाद हम कॉन्टैक्ट क्रिएट करेंगे दूसरे क्रिएट रिकॉर्ड से।
कॉन्टैक्ट।
ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या देंगे, क्रिएट अकाउंट, ठीक, और एक ही रिकॉर्ड क्रिएट करना है, सेपरेट वैल्यूज यूज करेंगे क्योंकि हमारे पास रिकॉर्ड वेरिएबल नहीं है, और ऑब्जेक्ट क्या होगा, अकाउंट।
जी। जी। हाँ जी। हम्म। जी।
हमें सिर्फ नेम देना है, ठीक है, नेम दे दिया, नेम, इसमें वैल्यू कहाँ से आएगी, वैल्यू आएगी स्क्रीन कंपोनेंट से अकाउंट नेम, ठीक है, ये आ गई, ये डन, इसको सेव कर देते हैं।
स्क्रीन में। हम्म। जी।
ठीक है, अब हमें फॉल्ट पाथ ऐड करना है, लेट्स ऐड, ऐड करते हैं फॉल्ट पाथ, प्लस पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देते हैं, स्क्रीन में दे देते हैं अकाउंट एरर स्क्रीन। ठीक है, अगर अकाउंट क्रिएट करते समय कुछ एरर आया तो डिस्प्ले टेक्स्ट करते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे, अ, क्रिएट अकाउंट एरर।
हम्म। हम्म।
अब एपीआई नेम अलग होना चाहिए, इसलिए हमें बार-बार अलग टाइप करना पड़ रहा है, और मैसेज होगा फ्लो डॉट फॉल्ट मैसेज।
हम्म।
ठीक है, ये हमारा फ्लो का जो एरर है वो डिस्प्ले हो गया, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए।
हम्म।
ठीक है, अब हम क्या करते हैं, प्लस पे क्लिक करते हैं और क्लिक करते हैं कॉन्टैक्ट, सॉरी क्रिएट रिकॉर्ड फिर से हमें करना है, क्रिएट रिकॉर्ड्स, और अब हम करेंगे क्रिएट कॉन्टैक्ट रिकॉर्ड।
हम्म। हम्म। हम्म, जी।
ठीक है, अब हम यहाँ पे क्या देखेंगे, दो चीजें, मतलब हम यहाँ पे दो सिनारियो देखेंगे। पहला, कॉन्टैक्ट का क्या होता है ना, कॉन्टैक्ट में लास्ट नेम हमेशा रिक्वायर्ड होता है। ठीक है, कॉन्टैक्ट में लास्ट नेम हमेशा रिक्वायर्ड होता है, ये रहा।
हाँ जी। जी।
तो हम जानबूझ के फ्लो में एरर डालेंगे।
हम्म।
कैसे, कॉन्टैक्ट क्रिएट करते समय हम लास्ट नेम देंगे ही नहीं।
ओके। जी।
ठीक है, अगर लास्ट नेम नहीं देंगे तो एरर आ जाएगा।
हम्म। हाँ जी।
ठीक है, तो हम यूज सेपरेट रिसोर्सेस, ऑब्जेक्ट हमारा होगा कॉन्टैक्ट, ठीक है, ये रहा।
हम्म। हम्म,
देन उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें, यहाँ पे हमें अकाउंट आईडी डालनी है और फर्स्ट नेम डालना है। ठीक है,
जी।
अकाउंट आईडी कहाँ से आएगी, इस वाले गेट क्रिएट रिकॉर्ड से आएगी, है ना।
हाँ जी।
तो हम अगर नीचे देखें तो यहाँ पे आ गया account ID from create account. ठीक, फर्स्ट नेम कहाँ से आएगा? इस वाले स्क्रीन कंपोनेंट से।
स्क्रीन। हाँ जी।
तो हमारे पास है कॉन्टैक्ट नेम, क्योंकि कॉन्टैक्ट नेम में दो नेम में कई सारी चीजें होती है, title, salutation, name, first name, last name, middle name, वो सब होता है, ठीक है।
हम्म। हम्म। जी।
इसीलिए ये एड्रेस की तरह ये भी एक कंपोजिट फील्ड होता है, ठीक।
हम्म।
एंड then यहाँ पे हमें क्या चाहिए? फर्स्ट नेम, ये डाल दिया हमने, डन, ठीक है।
हम्म।
और लास्ट नेम हम यहाँ लिखेंगे जरूर पर डालेंगे नहीं कोई वैल्यू, ठीक, ब्लैंक है, ठीक है।
जी भी।
अब इसको सेव किया हमने, इंटेंशनली हम एरर कर रहे हैं, ठीक है, एरर क्रिएट कर रहे हैं।
हाँ जी।
अब हमें फॉल्ट मैसेज इसमें भी ऐड करना पड़ेगा, ठीक, फॉल्ट मैसेज यहाँ पे करना पड़ेगा ना ऐड।
हम्म, हाँ जी।
तो अब हम यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, वही स्क्रीन कॉन्टैक्ट क्रिएट स्क्रीन, ठीक है, और कॉन्फ़िगर हेडर में हटा दिया, डिस्प्ले टेक्स्ट जो भी है, और यहाँ पे हमने दे दिया कॉन्टैक्ट एरर स्क्रीन, और ये कर दिया फ्लो डॉट फॉल्ट मैसेज, ठीक है, ये डाल दिया, ये रहा एंड डन, ठीक, ये आ गया।
जी। हम्म। हम्म।
अब हम यहाँ पे क्या देखने वाले हैं, अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, कॉन्टैक्ट क्रिएट करते समय एरर आएगी। हम यहाँ पे ना स्क्रीन में यहाँ पे ये भी डाल देते हैं कि error while creating the contact record, creating the contact record, जिससे पता चले कि ये एरर कॉन्टैक्ट क्रिएट करते समय आ रही है, ठीक है।
हम्म। जी।
ये है हमारा एरर, इसको सेव किया एंड डन। तो अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा, ठीक है।
हाँ जी।
और इसमें एरर आएगा तो ये रोल बैक हो जाना चाहिए हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ये भी क्रिएट नहीं होना चाहिए, ठीक है।
हाँ जी। जी।
बट हम अगर डिबग की बात करें, डिबग करें, ठीक है, उसके बाद हम रन करें और अकाउंट नेम में दे देते हैं हम, अ, जैसे कि Engineering ki Pathshala,
हम्म। हम्म।
ठीक है, अकाउंट नेम में दे दिया, नेक्स्ट, ठीक है, यहाँ पे कुछ भी दे दो, क्रिएट होना है नहीं उसको, ठीक है, ठीक। अब इसको अगर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा,
उसका इन्फो।
हम्म, अब यहाँ पे देखो error while creating contact record, यहाँ पे एरर आ गई, ठीक है।
हम्म।
लेकिन अगर राइट साइड में देखोगे तो उसने क्या कहा, स्टार्टिंग से देखते हैं, अम, अच्छा ठीक है, हम्म, यहां से देखते हैं, ठीक।
हम्म।
इसने कहा कि हमने स्टार्ट किया इंटरव्यू, ठीक, ट्रांजैक्शन कमिट हुआ, क्रिएट अकाउंट स्क्रीन आई, हमने नेक्स्ट पे क्लिक किया, ट्रांजैक्शन कमिट हो गया।
हाँ जी। हम्म,
क्रिएट क्रिएट स्क्रीन आई जिसमें कॉन्टैक्ट नेम वगैरह ये स्क्रीन आ गई, ठीक है।
हाँ जी।
और फिर जब हम नीचे गए, हमने इंफॉर्मेशन दे दी, नेक्स्ट पे क्लिक किया, क्रिएट रिकॉर्ड्स, और record is ready to create when the next screen, ठीक है, पॉज और जो भी है, हमने नेक्स्ट पे क्लिक किया, फेल हो गया, ठीक।
हम्म।
ये हमें आईडी मिली है कि ये अकाउंट क्रिएट हुआ है और ये रही उसकी आईडी।
हाँ जी।
अगर अब हम इसको कॉपी करें
हम्म।
और यहाँ पे जाके कोई भी एक अकाउंट ओपन करके इसको पेस्ट कर दें आईडी यूआरएल में और डाल दें, इंटर कर दें, तो ये अकाउंट क्रिएट हो गया है।
कॉन्टैक्ट भी है भैया इसमें?
कॉन्टैक्ट ये वो वाला नहीं है कॉन्टैक्ट, ये कौन Engineering ki Pathshala कुछ दूसरा ही है, ठीक है, ये कहीं और से क्रिएट हुआ है, ये वो नहीं है, उसमें हमने कॉन्टैक्ट का नाम amit singh दिया था,
हाँ। हम्म। हाँ जी।
ठीक है, तो ये दूसरा कॉन्टैक्ट है जो अगर दिख रहा है तो ये दूसरा है, ठीक है।
हम्म।
यहाँ पे एरर आया है तो यहाँ पे सीधा सीधा दे रहा है ना नाम, हमने अमित डाला हुआ है।
हाँ जी।
तो अब रोल बैक तो हुआ नहीं, अभी अकाउंट क्रिएट हो गया हमारा, कॉन्टैक्ट क्रिएट ही नहीं हुआ, तो अब इसको कैसे करेंगे, ठीक है।
हम्म, जी।
तो अब हमें क्या करना है, हमें रोल बैक कहाँ से करना है, अगर अकाउंट में एरर आई तो कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि पीछे हमें हमने कुछ किया ही नहीं है,
हाँ जी।
ठीक है। लेकिन अगर कॉन्टैक्ट में एरर आई तो हमें अकाउंट रिमूव करना है, रोल बैक करना है।
हाँ जी।
तो हमें क्या करना है, जैसे ही ये हमारा फॉल्ट मैसेज में जाता है, ये स्क्रीन शो कराने से पहले, सो स्क्रीन शो कराने से पहले हम क्या करेंगे, एक एलिमेंट होता है Rollback Records,
हम्म। ओके।
ठीक है, बाय बाय चेंजेस, ठीक, कुछ भी दे सकते हो, मैंने बस ऐसे नॉर्मल दे दिया, ठीक है, इसको डन कर दिया और इसको सेव किया।
हम्म। हम्म।
तो अब ये क्या करेगा, इस स्क्रीन के बाद जो भी चेंज हुए होंगे उनको रोल बैक कर देगा यहां तक, इससे पहले के नहीं करेगा,
हम्म, ओके ठीक।
ठीक है। वो भी, वो भी हम देखेंगे, वो वाला ऑप्शन भी देखेंगे, बट ये जो रोल बैक रिकॉर्ड है वो यहां तक रोल बैक करेगा, इस स्क्रीन तक, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब हम फिर से डिबग करते हैं, ठीक, अब हम फिर से डिबग करते हैं और यहाँ पे वही सेम चीज, रन नाम दे दिया हमने, Engineering ki Pathshala, नेक्स्ट क्लिक किया, इसमें नाम दे दिया हमने वही, रिकॉर्ड फिर से एरर होना है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसकी रहने देते हैं। नेक्स्ट, एरर आ गया यहाँ पे,
हाँ जी।
ठीक है।
हम्म।
अब अगर देखोगे तो इसने क्या किया है, एरर हैंडल किया है और यहाँ पे इसने Rollback रिकॉर्ड किया, इसने कहा बाय बाय चेंजेस, ठीक है।
हम्म। हम्म। जी।
अब हमारे पास ये जो क्रिएट रिकॉर्ड्स में अकाउंट की आईडी आई है, ठीक है, नारायण करें बोले बाबा कि ये रोल बैक हो गया हो, ठीक है।
जी।
अब हम यहाँ पे चलते हैं, कोई भी अकाउंट ओपन करते हैं और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं, इंटर करते हैं और नहीं हुआ अकाउंट क्रिएट, रोल बैक हो गया है, ठीक है।
हाँ जी।
तो ये रोल बैक चेंजेस ऐसे काम करता है,
ओके।
ठीक है।
हम्म।
अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज जो है, जो मैं अभी बोल रहा था, क्या बोल रहा था कि हम बोल रहे थे कि ये जो चेंजेस हैं जो रोल बैक होंगे वो यहाँ तक होंगे,
कौन सा? हाँ जी।
उससे पहले नहीं होंगे। उसका क्या मतलब है वो मैं बताता हूँ। लेट्स से कि ये जो हमारा एलिमेंट है क्रिएट अकाउंट रिकॉर्ड, उसको मैं यहाँ रख देता हूँ।
हम्म।
मतलब हमने, अ, स्क्रीन ली, इनपुट, अकाउंट क्रिएट किया, फिर कॉन्टैक्ट क्रिएट करने की स्क्रीन ली, फिर कॉन्टैक्ट क्रिएट किया, ठीक है।
हम्म। हम्म। जी।
और रोल बैक चेंजेस यहाँ वैसे के वैसे ही है, ठीक।
हम्म।
अब हम इसको क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और इसको कट करेंगे एलिमेंट को, ठीक है।
हम्म।
कट एलिमेंट, पेस्ट कहाँ करना है, यहाँ इस पे बीच पे पेस्ट कर देंगे, पेस्ट हो जाएगा अपने आप, ठीक है।
ठीक, हाँ जी।
तो ये कट पेस्ट हो गया, कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है, ठीक है।
हम्म।
तो अब क्या होगा, ये पहले एक स्क्रीन मिली, ठीक है, फिर रिकॉर्ड क्रिएट हुआ, फिर दूसरी स्क्रीन मिली, फिर रिकॉर्ड क्रिएट हुआ, एंड देन रोल बैक किया चेंजेस, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म, जी।
अब अगर डिबग करेंगे तो अकाउंट क्रिएट हो जाएगा फिर से,
हम्म। हम्म,
ठीक है। कैसे वो बता देता हूँ, वो दिखाता हूँ और फिर बताता हूँ क्यों, ठीक है।
हम्म,
तो यहाँ पे जाते हैं, रन किया, इसको इनपुट दिया, अब हमारा अकाउंट क्रिएट हो गया, यहाँ पे आईडी मिल गई हमको, ठीक है।
हाँ जी।
अकाउंट क्रिएट हुआ और यहाँ पे नाम दे दिया जो भी है, एरर आएगा, नेक्स्ट पे क्लिक किया तो ये एरर आ गई,
हाँ जी।
ठीक है। रोल बैक चेंजेस अभी भी चले हैं, ठीक है।
हम्म।
अब अगर हम इस रिकॉर्ड आईडी को लेके जाएं, जो ये अकाउंट क्रिएट हुआ है, इसको अगर लेके जाएं और यहाँ पे आईडी पे डाल दें और एंटर करें तो इस बार अकाउंट मिलेगा, क्योंकि इस बार रोल बैक नहीं हुए चेंजेस, दिख गया, ठीक है, मिल गया अकाउंट।
हम्म। हाँ जी। हाँ।
तो इसका रीजन क्या है, ठीक है, अब देखते हैं इसके लॉग्स देखते हैं, इसके रीजन पे लॉग्स में है, ठीक है।
हम्म।
इंटरव्यू स्टार्ट हुआ, किस यूजर ने स्टार्ट किया, फ्लो का वर्जन क्या था, वो सब यहाँ पे मिल गया, ठीक है।
हाँ जी।
जैसे इंटरव्यू स्टार्ट हुआ ट्रांजैक्शन अपने आप कमिट हो गया, ठीक है।
हम्म। जी।
ट्रांजैक्शन कमिट का मतलब अब ट्रांजैक्शन इससे पहले जो भी हुआ होगा चेंज नहीं होगा।
हम्म।
कितना भी रोल बैक कर लो, इससे पहले जो भी हुआ होगा चेंज नहीं होगा,
हम्म।
ठीक है। फिर एक स्क्रीन आई, हमने उस पर लेबल में अकाउंट नेम, वैल्यू में डाल दिया जो भी हमारा वैल्यू एट रन टाइम।
हम्म।
फिर बटन पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक किया और कौन सी बटन थी, नेक्स्ट।
नेक्स्ट।
फिर क्रिएट रिकॉर्ड चला, नेक्स्ट पे क्लिक करते ही अकाउंट क्रिएट हुआ, रिकॉर्ड आईडी मिल गई और ट्रांजैक्शन कमिट हो गया।
हम्म। हम्म।
तो जैसे ही ट्रांजैक्शन कमिट हुआ, अब इसके पहले कुछ भी हुआ हो
हम्म।
वो रोल बैक नहीं होगा, ठीक है।
ओके। हाँ।
अब ये स्क्रीन आई, अब इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक किया, कुछ एरर आया तो घंटा फर्क नहीं पड़ता उसको,
हम्म।
क्योंकि ये रोल बैक हो गया, ठीक है।
जी। हम्म,
अब रोल बैक जो चेंजेस काम करते हैं वो एक स्पेसिफिक दायरे में काम करते हैं। इस स्क्रीन से इस स्क्रीन के बीच में अगर मैं एक रोल बैक लगा दूं,
हाँ जी।
ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पे रोल बैक लगा दूं अगर, ठीक है, मैं कह दूं कि बाय बाय अकाउंट,
हम्म। जी।
ठीक, अरे कैंसिल कर दिया।
हम्म।
अगर मैं यहाँ पे लगा दूं रोल बैक, ठीक, तो होगा क्या, भले ही अकाउंट क्रिएट हो जाए, ये रोल बैक चलते ही वो अपने आप रोल बैक हो जाएगा।
हम्म। जी।
तो इस इन दोनों के स्क्रीन के बीच में अगर मैं कहीं पे भी रोल बैक लगा दूंगा तो उतना पोर्शन रोल बैक हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन उन दोनों के स्क्रीन के बाद अगर मैंने इसके बाद कहीं रोल बैक लगाया, जैसे ही ये स्क्रीन आई वो ट्रांजैक्शन कमिट हो चुका है डेटाबेस में, वो अपना काम कर चुका है, रिकॉर्ड क्रिएट हो चुका है, अब वो रोल बैक नहीं होगा,
हम्म।
ठीक है। तो इस वजह से, इसलिए roll back change, roll back हमारा अ, जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, रोल बैक को जानना,
हम्म। जी।
ठीक है। बहुत सारे लोग रोल बैक यूज करते हैं, बस उनको पता नहीं होता कि रोल बैक एक्चुअली में एक्चुअल में कैसे काम करता है यहाँ पे, ठीक है।
हम्म।
अगर अब मैं इसको दो- दिखा दूं एक बारी करके, ठीक है, डिबग किया इसको तो मैं डिलीट कर देता हूँ इस अकाउंट को, या रहने देते हैं इसको, ठीक है।
हम्म।
अब यहाँ पे डिबग करते हैं इसको, रन पे क्लिक किया, ठीक है, Engineering की जगह मैं सिर्फ पाठशाला डाल दूँ, ठीक है, या फिर Engineering पाठशाला डाल देते हैं, की हटा दिया, ठीक।
जी। जी। जी।
नेक्स्ट पे क्लिक किया, अकाउंट क्रिएट हुआ एंड रोल बैक भी हो गया।
ठीक है।
हम्म।
अब अगर हम इस, इस आईडी को उठाएं और यहाँ पे ढूंढें तो ये आईडी नहीं मिलेगी, क्योंकि वो अकाउंट क्रिएट होने के बाद तुरंत Rollback हो गया, तो यहाँ पे आईडी नहीं मिल रही है।
हम्म हम्म, जी।
ठीक है।
हम्म,
और उसके बाद आप यहाँ पे करते रहो कुछ जो भी करना है, नेक्स्ट करो, कुछ नहीं होगा, एरर आएगी क्योंकि ये रहा एरर आ गया। इसने कहा insufficient access on cross reference entity, ये रहा अकाउंट की आईडी जो हम यूज कर रहे हैं यहाँ पे, ये वही अकाउंट है जो अभी क्रिएट हुआ है।
हम्म, हाँ जी।
ठीक है, तो इसलिए एरर आ रही है यहाँ पे।
हम्म,
ठीक, ये जो है पूरी तरह से हमारा Rollback का कॉन्सेप्ट है कि Rollback आपका कैसे काम करता है कैसे नहीं करता।
हम्म,
ठीक है,
जी ठीक।
यहां तक क्लियर हो गया Rollback कैसे काम करता है।
हाँ जी।
ठीक है, कॉपी कट किया एलिमेंट को और यहाँ पेस्ट कर दिया। ठीक है, अब हम अगर इसको जाएं और इसको एडिट कर दें, यहाँ पे लास्ट नेम की वैल्यू दे दें, contact name dot, um, last name किधर है, ये रहा। अब अगर हम इसकी वैल्यू दे दें, ईमेल की भी दे दें, जो ईमेल फील्ड है हमारे पास, ठीक है, तो अब क्या करेगा, अब एरर तभी शो करेगा जब उसमें एरर होगी, नहीं तो नहीं शो करेगा।
जी।
ठीक है,
हम्म,
अब अगर इसको हम रन करें, डिबग करें, तो जो है यहाँ पे एरर नहीं आएगा जो भी है। ठीक है, फॉर एग्जांपल हम दे देते हैं टेस्ट अकाउंट, या फिर लेट से हमने दे दिया इन्फॉर्मा पीएल, इन्फॉर्मा, ठीक है, इन्फॉर्मा पीएलसी। ठीक, नेक्स्ट पे क्लिक किया, यहाँ पे नाम दे दिया जो भी है, मान लो यहाँ पे हमने ऐसा कुछ ईमेल दे दिया, ठीक है, और इसको नेक्स्ट पे क्लिक किया, तो अब हमारा अकाउंट क्रिएट होगा, कॉन्टैक्ट भी क्रिएट होगा और सब कुछ सही चलेगा। ठीक है, ये रहा हमारे अकाउंट की आईडी left hand, uh, right hand side में, इसको उठाया और यूआरएल में पेस्ट कर दिया।
हम्म, जी। हम्म,
अब हमें हमारा अकाउंट मिल जाएगा बिना किसी प्रॉब्लम के। अगर यहाँ पे देखो इन्फॉर्मा पीएलसी अकाउंट है, कॉन्टैक्ट दो हैं, पहला जो अपने आप क्रिएट होता है, दूसरा ये जो हमारा जो है हमने क्रिएट किया है अभी flow से।
हम्म, जी।
ठीक है, तो ये जो कॉन्सेप्ट है create record, roll back record कैसे काम करता है, कहाँ काम करता है, ये पूरा का पूरा क्लियर है।
हाँ जी।
ठीक है, तो ये हमारा हो गया कॉन्सेप्ट जो हमने अभी डिस्कस किया, और ये रहा तुम्हारा वो असाइनमेंट जो तुम्हें बनाना है।
जी ठीक।
ठीक है, अब तुम्हें समझ में आ गया कि Rollback रिकॉर्ड कैसे कर, कैसे होंगे कैसे नहीं होंगे।
हाँ जी। हाँ जी।
ठीक है, कोई डाउट कोई क्वेश्चन अभी तक कुछ भी
नहीं भैया।
नहीं है?
नहीं।
ठीक है, फिर आज के लिए इतना ही।
जी।